अब आपको जो शूट में बाजु लगती है उसको सिलना सिखाएंगी तो चलो वीडियो स्टाट करते हैं तो यह हमने जो बाजु है वो अपनी काट रखी है इसके लिए हमें सबसे पहले यह यह मारा बॉल्डर है बॉल्डर के जो इस साइड यह कपड़ा है इसे हम फोल्ड करेंगे और तुपाई करने हैं तो तो पांच नंबर पे शिलन लगा के तुपाई कर लो तो हम यह पांच नंबर पे शिलाई कर रहे हैं और यह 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 थोड़ा थोड़ा फोल्ड करके यह शिलाई ऐसे लगा लेंगे तो दूसरी जो बाजु है उस पे भी हम ऐसे ही ऐसे सिलन लगा लेगी, यहां से फोल्ड करना है, और यहां से आर्मो लिखा रखना है, सवाथ, सवाथ की पे निशान लगा लेगी, और यहां से मारा है दस तो ये पांच पर निशान लगा पैंब लिएक। आपको से दोसरी बाजू पे भी ऐसी निचान लगा लेगी जह भी यह धीन निचान लगा के वहाँ पे सलाई लगा दें आप आप सेम ऐसे ही दूसरी वाजू पे भी शिरल लगा लेगे ऐसे वाजू को भी शालोंगे कहां लाज बजिए। आपने जो थीचाओ के बाजू के लगाने एक बाजू बड़ने लिए के बाजू बड़की कायए लिए इसे दरके लेगे वाजू बनाराई गचाओकोस सीच्रीप जा सुछ भी ठीट अब है अवर बाजू के भी शालोंगे बाजू को यह है तो लगाने के लिए रखे मैं ते लार ना है ना के अधी तरह हुआ को आ पर एक लोगेगी आप आप पहले रख लो इसको कि इन दोनों का एक तरफ हुआ इस वाली काट का और इस तरफ का आमने सामने हैं तो यह इस पर लगेगी और यह वाली जो इस पर लगेगी तो हम यह आपको एक अटेज करके दिखा रहे हैं अब यहां बाजू को कर लो ऐसे सीधा एसे कर 경ud कर लो सीधा ठीक है, और यह जो सीलन वाली साइड है यहां से पकड़ोगी और यह बाजू इसके अंदर ऐसे डात Esc ठीक है और यह फिटिंग वाली यहां से बाजू के शाइड है ऐसे करके अटेच अब इस पर सिलर लगाएगी ऐसे करके अब सिलर लगाएगे इस पर यह वह जो टिच वाले बटन लगाने के लिए रियमने वह लगा रखी बना रही है दोरी सी और इसको भी इसके साथ ऐसे अटेच करते हैं आदेफिए ईसे नर लगाते जाएगे सेवी और यह दोस्तुमारी एक वाजू लगाएगे इसी तटीके से आफ दूसरी वाजू भी इस पर लगा लोगी तो यह देखो दोस्तों इस जो बटन गाएगे है यह हमारी लग गई है और सेम ऐसे ही हम दूसरी बाजू भी लगा लेंगे हां तो दोस्तों यह देखो हमने दोनों जो बाजू है अटेज कर लिए तो इस तरीके से आप भी वड़ी असानी से जो बाजू है वह ने कमीच पे लगा सकते हो वीडियो अच्छी लगे तो लगाई है